बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर Modi की।
ओहो बाबा, पैर नहीं छुए। देखिए, कला जगत में पैर छूना उसका भाव अलग है, लेकिन मैं बहुत डिस्टर्ब हो जाता हूँ, और उसमें भी जब कोई बेटी।
और इस औरत के कपड़ों के ऊपर हलवा लिखा हुआ था तो आप उसको कत्ल करना चाहते थे वहां मौलवी साहब।
आपके साथ पॉडकास्ट करने का मूड हो रहा है सर।
अरे वाह, चलिए मूड तो सारे के बहुत होते हैं भाई।
हम Modi ji के खुद बहुत बड़े फैन हैं।
हम मुसलमानों के गला काट सकते हैं, मुसलमानों की फेवर नहीं कर सकते।
इसके अलावा narendra modi साहब ने वहाँ की आम आवाम के साथ सेल्फीज भी बनाई जिसके चर्चे सोशल मीडिया पर।
इनका नाम है नाजिम और ये जी Modi ji के साथ इनकी सेल्फी है और ये भी श्रीनगर से ताल्लुक रखते हैं और Modi ji ने इनकी जो ये पिक्चर है इसको अपने ट्विटर के ऊपर शेयर किया है।
यार जलन की बात नहीं है, लेकिन देखो ना, एक मुल्क साथ बेचारा आटे हाथों मजबूर है, उसके पास खाने को पैसे नहीं और
तुम्हारे कर्म खोटे हैं, तुम निकम्मे हो, तुम हरामखोर हो, तुम काम करना नहीं चाहते हो, तो इसके अंदर है ना।
ये बात आज तक आज तक जो भी गद्दार हुआ है मुसलमान ही हुआ।
तो आज कुछ सुना ही दो और क्या, क्योंकि लोग मेरा सुन सुन के थक जाते हैं।
बिल्कुल सर। आ,
अच्छा, थक जाते हैं ना?
नहीं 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 मतलब बिल्कुल मैं आपको सुनाती हूँ।
मुझे बस ये बताइए, इतना पैसा अंबानी फैमिली ने क्यों उड़ाया है अपनी शादी पे? एक
अरे अंबानी फैमिली ने उड़ाया भाई, उनका पैसा, उनके बाप का पैसा वो उड़ाए, खूब उड़ाए। मेरे मेरे को तो मेरे को तो कोई दिक्कत ही नहीं होती भाई, जिसका पैसा है वो अपनी मर्जी में खर्च करे। मैं तो कहता हूँ उससे चार गुना ज्यादा खर्चा करे। पूरी दुनिया में हिंदुस्तान की रईसी भी तो दुनिया को दिखनी चाहिए ना। तो मेरे को तो कोई तकलीफ नहीं, पता नहीं क्यों पाकिस्तानियों को, वामपंथियों को, कांग्रेसियों को पेट में दर्द हो रहा है। भाई अगले ने पैसा उसके बाप ने कमाया, वो कमा रहा है, हिंदुस्तान का सबसे अमीर आदमी है, दुनिया का तीसरे चौथे नंबर का अमीर आदमी है। अगर वो अपने बच्चों की शादी में पैसे नहीं उड़ाएगा तो अपनी छाती पे बांध के लेके जाएगा ऊपर पैसों को, अपने शौक तो पूरे करेगा। बल्कि मैं तो कहता हूँ कि जो हिंदुस्तान में और भी अमीर है, कोई मुकेश अंबानी के बाद में और भी तो अमीर है। मैं तो चाहता हूँ हिंदुस्तान अगर जैसे वो कर सकते हैं, उन्होंने गरीबों को खाना खिलाया, पूरे गांव वालों को खाना खिलाया, वो कोई नहीं बता रहा। अमीर पैसा उड़ाया, पैसा उड़ाया, वो कितना दान पुण्य करते हैं, कितने चैरिटी ट्रस्ट चलाते हैं, वो आज तक कोई नहीं बताता है। वो गरीबों के लिए कितना मेहनत, कितना मतलब डोनेट करते हैं, वो कोई नहीं बताता। उनकी साड़ी देखो, उनका नेकलेस देखो, कितना पैसा उड़ा दिया, रिबा रिबाना क्या नाम है उसको, इतना पैसा दे दिया, स्टारों को बुलाया। अरे भाई तुम वो साइड क्यों देख रहे हो? और अगले ने कमाया, उसके बाप का पैसा है, उसका पैसा है, एक नंबर का पैसा है, वो कितना ही उड़ाया, वो आग लगाए मिट्टी का तेल डाल के। पाकिस्तानियों को, वामपंथियों को, कांग्रेसियों को क्यों जलन होती है, क्यों जलन होती है, मुझे बताओ।
यार जलन की बात नहीं है, लेकिन देखो ना, एक मुल्क साथ बेचारा आटे हाथों मजबूर है, उसके पास खाने को पैसे नहीं है और दूसरा मुल्क उतने।
तुम्हारे कर्म खोटे हैं, तुम निकम्मे हो, तुम हरामखोर हो, तुम काम करना नहीं चाहते हो, तो इसके अंदर है ना किसी की कोई गलती नहीं है। अब देखो तुम्हारा परमाणु बम बनाने वाला, मेरी बात सुनो, तुमको सबसे पहले परमाणु बम जिसने बना के दिया उसको भी तुमने जेल में बंद कर दिया, तो कौन पाकिस्तान के लिए काम करेगा?
हाय अल्लाह,
एटम बम तुमको जिसने बनाया था, क्या नाम था उनका, जो अहमदी थे, और उनको जेल में बंद कर दिया गया, लास्ट में उन पे आरोप लगा दिया कि ये तो टेक्नोलॉजी बेच रहे हैं। क्या इज्जत की तुमने उनकी?
टैलेंट की इज्जत नहीं है ना, देखो इसीलिए तो मेरी इज्जत नहीं कर रहे पाकिस्तानी।
हाँ।
हेल्पिंग टीवी की जानिब से कमेंट है, अंबानी जी की सिर्फ तीन दिन की कमाई है वो जो उन्होंने शादी फोड़ा है।
और नहीं तो क्या, मैं इतना पैसा है उनके पास में, उनके कोई फर्क, वो मैं यही तो मैंने अपने वीडियो में भी ये कहा था, अगर वो ऐसी दस बारह शादियां और भी कर देना तो उनको वो एक देसी लैंग्वेज में बोलूं, उनको घंटा फर्क नहीं पड़ता। वो ऐसी ऐसी शादियां पूरे महीने करते रहे ना, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। वो पूरे विश्व में घुमा घुमा के शादी करे ना ऐसी, हर जगह की प्राइम लोकेशन लेके भी, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, इतना पैसा है बंदे के पास में।
जहां तक बात है जो Modi ji गए कश्मीर, मैं ये जानना चाहता हूं पिछली बार पाकिस्तान का प्रधानमंत्री इलीगली ऑक्यूपाइड है, पीओके जो है Pakistan occupied Kashmir is illegally occupied by Pakistan, Gilgit Baltistan is illegally occupied, दोनों दोनों इलाके गिलगित बाल्टिस्तान पीओके भारत का अभिन्न अंग है, इट इज आवर एरिया, हमारा इलाका है। पहली चीज तो ये मैं बता दूं, पिछली बार कब पाकिस्तान का प्रधानमंत्री गया था और कब उसने प्रोजेक्ट डिक्लेयर करे थे, जरा मुझे बताओ। ये जाते हैं, ठीक है, वहां पे जाते हैं, बीस पचास लोगों के सामने स्पीच देके वापस आ जाते हैं। तुमने करा क्या है, तुमने करा क्या है पहले मुझे ये समझा दो। आज तक तुमने, तुम उसको आजाद कश्मीर बोलते हो ना, पीओके को आजाद कश्मीर बोलते हो, चलो ठीक है, तुमने अपने सो कॉल्ड आजाद कश्मीर के लिए तुमने करा क्या आज तक ये बता दो, तुमने करा क्या उन लोगों के लिए? आज की तारीख में बिजली उनको नहीं मिलती, तुम्हारे घर जो बिजली पहुंचती है, ठीक है, वो पीओके से पहुंचती है, नीलम झेलम, वहां से बिजली बनती है, पूरे इलाके की बात कर रहा हूं मैं, वहां से बिजली बनती है। जो पाकिस्तान में बिजली बनाता है उसके घर में बिजली नहीं है, ये पहुंचती लाहौर, ये पहुंचती बिजली इस्लामाबाद, ठीक है जी। यही काम इन्होंने बलोचों के साथ करा है कि जहां पे गैस निकलती है सुई गैस, उससे बलोचों के चूल्हे नहीं जलते, उससे लाहौरियों के चूल्हे जलते हैं। तो जहां पे जो नेचुरल रिसोर्स है, पाकिस्तान का जो पंजाब एरिया है वो खा जाएगा सबका, सबका हक मारेगा, हक मारने में लाहौरी नंबर वन है। दूसरी चीज यह है, आज मैं अपने जो कश्मीरी भाई बहन हैं जो लाइन ऑफ कंट्रोल के उस तरफ रहते हैं, ठीक है, आप मीरपुर में रहते हो, आप मुजफ्फराबाद में रहते हो, आप नीलम झेलम एरिया, आप कहीं पर भी रहते हो, इट डज नॉट मैटर, आप गिलगित बाल्टिस्तान में रहते हो, आज मैं कह रहा हूं आपसे हथियार उठा लो, अपने हक की लड़ाई शुरू करो, ठीक है। Refuse to refuse to pay taxes to the Pakistan government, वैसे ही बहुत कम लोग टैक्स देते हैं, आप इनके खिलाफ टोटल नॉन कोऑपरेशन करो, ये आपके लिए कुछ नहीं कर रहे, आपके जो वसाइल हैं वो चोरी कर रहे हैं, आपके एसेट्स चोरी कर रहे हैं, आपकी जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो चोरी कर रहे हैं। ये चोर हैं लाहौरी, they are bloody thieves, they are stealing your natural resources. और आपको क्या दे रहे हैं? कुछ नहीं दे रहे, बस सिर्फ आपको कहानियां सुना रहे हैं, आपको सिर्फ कहानियां सुना रहे हैं कि वहां पे कश्मीर में बड़ा जुल्म होता है, भारत बड़ा जुल्म करता है, लोगों को नमाज नहीं पढ़ने दी जाती। पांच वक्त नमाज पढ़ते हैं, हमारी तरफ से दस वक्त पढ़ो, हमें क्या लेना देना यार, किसने रोका तुम्हें? कोई कह दे कश्मीरी, कोई कह दे कश्मीरी, भारत से कोई कह दे कश्मीरी कि साहब मुझे नमाज पढ़ने के लिए रोका गया है, मुझे हज पे जाने के लिए रोका गया है, मुझे रोजे के लिए रोका गया है, मुझे रमजान के लिए रोका गया है, ठीक है, मैं जाना चाह रहा था सऊदी अरब उम्रे पे, मुझे रोका गया। एक बंदा बोल दे, लाखों में से लाखों में से एक बंदा बोल दे, मैं मान जाऊंगा, एक बंदा बोल दे। और क्या करना है यार? आपके जो भी रसूमात हैं, जो भी आपकी रिलीजियस चीजें पूरी हो रही हैं, क्या दिक्कत है? तरक्की हो रही है कश्मीर में। इसीलिए हम पीओके वालों को बोलता हूं, गिलगिट वालों को बोलता हूं, हथियार उठाओ, अपनी फौज के खिलाफ चढ़ दौड़ो। ये जो पाकिस्तानी फौज है, पंजाबी फौज है पाकिस्तान की, ये जालिम फौज है। इसी फौज ने बांग्लादेश में रेप करे थे, इसी फौज ने बलोचों के लड़कों को ना हेलीकॉप्टर से नीचे फेंका है। यही फौज है जो कराची में डिसअपीयरेंसेस करवा रही है, यही फौज है जो सिंध में बच्चों को मारती है, यही फौज है जो खैबर पख्तूनख्वा के गांव में, वजीरिस्तान में आर्टिलरी शेलिंग करती है, 155 के राउंड मारती है, वहां पे हेलीकॉप्टर गनशिप से अटैक करती है। अकबर बुगती को कैसे मारा था याद करो, अकबर बुगती को गोली से नहीं मारा था, they put missiles and they put heavy rounds into that cave where he was. इन्होंने ऐसा कर रखा है इस पाकिस्तानी पंजाबी फौज ने, they have massacred entire population, is guilty of genocide. मैं आपसे कह रहा हूं, जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, जो गिलगिट बाल्टिस्तान में, खड़े हो जाओ। This is the time for revolution. आप खड़े हो जाओ, आप खड़े हो जाओ, मत मानो ये कोई, ये कोई फौज वौज नहीं है आपकी, कोई सरकार आपकी नहीं है, ये झूठ बोलते हैं। अगर आप तरक्की चाहते हो ना, अगर आप चाहते हो कि आपके बच्चों का मुस्तकबिल बेहतर हो, तो आप अपने आप वहां पे रेसिस्टेंस का फ्लैग उठाओ। जो इंतफादा की बात करते हैं ना, जो इंतफादा की बात करते हैं, इंतफादा होना चाहिए पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में, इंतफादा होना चाहिए गिलगिट बाल्टिस्तान में। खड़े हो जाओ, उठा लो अपने हाथ में पत्थर जिसके हाथ में हथियार नहीं है, और जहां पे पाकिस्तानी फोर्सेस का चाहे पुलिस वाला दिखे, चाहे आपको फौजी दिखे, उसके ऊपर पत्थर मारो।